जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gyan RBL में। आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। इस pet 2023 की श्रृंखला में साथियों एक और हमारी एक नई बेहतरीन क्लास साथियों जो अर्थव्यवस्था की एक क्लास रहेगी साथियों हमारी। इसके पहले हम अर्थव्यवस्था की एक नई क्लास एक क्लास आपको दे चुके हैं साथियों। इसमें कह सकते हैं जो हमारी ये क्लास है साथियों कि आप किसी भी वनडे एग्जाम के लिए ले सकते हैं, चाहे ट्रिपल एस सी पैट का एग्जाम हो, हाँ अली में जो पैट का एग्जाम साथियों उसके लिए भी चल रही है, और चाहे बीपीओ का हो, चाहे Junior Assistant हो, यूपीपीसीएस हो, यूपीएसआई, कांस्टेबल, अदर वनडे एग्जाम, चाहे एसएससी का कोई भी एग्जाम हो साथियों, उसके लिए भी इस क्लास को आप ले सकते हैं, या जिस भी एग्जाम में जीएस आती है उसके लिए इस क्लास को आप, आप देख सकते हैं। ठीक है साथियों, तो आशा करते हैं आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी। समय को न गंवाते हुए मैं क्लास को स्टार्ट करता हूँ। साथियों जो अर्थव्यवस्था है इसका मतलब क्या है तो ये भी जानना जरूरी होता है, क्योंकि अर्थशास्त्र है क्या, तो अर्थव्यवस्था जो है साथियों वो अर्थशास्त्र का व्यवहारिक पक्ष है। क्या है? अर्थशास्त्र का व्यवहारिक पक्ष है। इसका मतलब है कि अर्थव्यवस्था के अंतर्गत उत्पादन, हमने आपको बताया भी था, उपभोग, वस्तुओं एवं सेवाओं के व्यापार से संबंधित सभी क्रियाकलाप आते हैं। तो उत्पादन, उपभोग मतलब कितना उत्पादन हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, कितना उपभोग किस तरह हो रहा है, है ना, ये सब वस्तुओं एवं सेवाओं का के व्यापार से संबंधित सभी जितने भी क्रियाकलाप हैं वो अर्थव्यवस्था के अंतर्गत आते हैं। अब क्वेश्चन है कि अर्थव्यवस्था के माध्यम से देश में रहने वाले लोग, लोग अपनी आजीविका प्राप्त करते हैं। तो किसके माध्यम से लोग अपनी आजीविका प्राप्त करते हैं? तो अर्थव्यवस्था के माध्यम से अपनी आजीविका प्राप्त करते हैं। अब आगे यहाँ पे दिया गया है कि अर्थव्यवस्था का जो वर्गीकरण है, तो अर्थव्यवस्था का जो वर्गीकरण है वो कह सकते हैं कि इन्हें तीन भाग में बांटकर पढ़ सकते हैं। जैसे कि नंबर एक, नियंत्रण के आधार पर। तो नियंत्रण के आधार पर जैसे यहाँ पे बताया गया है, तो नियंत्रण के आधार पर, जबकि दूसरे नंबर पर साथी जो बताया गया है वो कह सकते हैं कि यहाँ पर विकास के आधार पर, विकास के आधार पर वर्गीकरण, तथा जो तीसरा पॉइंट है, जो तीसरा पॉइंट हो जाएगा वो हो जाएगा वैश्विक संबंधों के आधार पर अर्थव्यवस्था। तो नियंत्रण और कह सकते हैं वैश्विक संबंध हो जाएगा, नियंत्रण के आधार पर हो जाएगा, तो ये सब हो जाएंगे साथियों। अब यहाँ पर जैसे हमने आपको बताया था कि नंबर एक में नियंत्रण के आधार पर जो अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण है, नंबर एक। अब इसमें कुछ पॉइंट हैं जैसे यहाँ पे दिए गए हैं कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, सीधा क्वेश्चन एग्जाम में फंस आता है साथियों, दिखता है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या है। तो इसका मतलब होता है कि ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें उत्पादन के जितने भी संसाधन हैं उन पर निजी स्वामित्व पाया जाता है। तो निजी वर्ड याद रखना, निजी स्वामित्व, उसका मतलब पूंजीवादी।
उसे पूंजीवादी कहते हैं। इसे उदारवादी अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। तो पूंजीवादी को और क्या कहते हैं? पूंजीवादी को ही उदारवादी अर्थव्यवस्था भी कहा जाता है। अब क्वेश्चन है, यह एडम स्मिथ के अहस्तक्षेप सिद्धांत पर कार्य करती है। तो किस पर कार्य करती पूंजीवादी अर्थव्यवस्था? एडम स्मिथ के अहस्तक्षेप सिद्धांत पर। अब इसकी कुछ विशेषताएं भी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के कुछ नुकसान भी हैं, वो भी हम डिस्कस कर ले रहे हैं। तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की जो विशेषताएं हैं उनमें जैसे नंबर एक, अधिकतम लाभ का उद्देश्य रहता है। तो निजी जब कह सकते हैं अर्थव्यवस्था है तो सीधा सा मतलब है निजी स्वामित्व होगा, तो लाभ अधिक का उद्देश्य सीधा सीधा अधिकतम होगा। और कह सकते हैं विकेंद्रीकृत व्यवस्था होती है, इसका कोई एक केंद्र नहीं होता है, अनेक केंद्रों में विभाजित होती है। और कह सकते हैं कि बाजार नियंत्रण प्रणाली द्वारा संचालित होती है, इसमें बाजार नियंत्रण प्रणाली लागू होती है। और कह सकते हैं कि प्रतियोगिता की स्थिति होती है। सीधी सी बात है कि निजी क्षेत्र में प्रतियोगिता ज़्यादा रहती है। जैसे आपके, आप कहीं पे रहते हैं तो उस क्षेत्र में एक दुकान है साथियों, ठीक है, तो वो दुकानदार किसी वस्तु को अपने मनमानी तरीके से भी दे सकता है, जबकि वहाँ पर एक और दुकान खुल जाती है तो साथियों वहाँ पर प्रतियोगिता हो जाती है, तो ये प्रतियोगिता हो जाएगा। जैसे नेक्स्ट अगला पॉइंट है वस्तुओं एवं सेवाओं में विविधता व गुणवत्ता। तो जो वस्तुएं जो हैं, अब एक दुकान थी या जो भी सेवा है उसमें कह सकते हैं अनेक अनेक प्रकार की वस्तुएं लेके आएगा। यदि अकेला है दुकानदार तो जो वस्तु है मिलेगी आपको वही लेनी पड़ेगी, उसी से काम चलाना पड़ेगा, है ना। उसकी गुणवत्ता भी कम है तब भी आपको लेना। यदि वहाँ पर दो दुकानें हैं या दो से अधिक भी हैं तो वहाँ पर आपको एक ही एक कह सकते हैं चीज़ की कई क्वालिटियाँ, कई एक प्रकार की चीज़ें मिल सकती है, एक ही प्रोडक्ट कई कंपनियों का मिल सकता है, तो विविधता हो गई और उसकी गुणवत्ता भी अच्छी मिलेगी, क्योंकि वहाँ पर निजी क्षेत्र में तो कह सकते हैं कि प्रतियोगिता होती है, एक से कहते जब अधिक लोग दुकानें मिल जाती हैं। तो ये इसकी क्या है विशेषताएं थी किसकी, निजी अर्थव्यवस्था की या पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की। कौन कौन सी, तो हमने आपको कहा बताया कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है कि जिसमें उत्पादन के सभी संसाधनों पर निजी स्वामित्व पाया जाता है, ठीक है, और इसे उदारवादी भी कहते हैं। और एडम स्मिथ के जो अहस्तक्षेप सिद्धांत उस पर यह कार्य करती है। अब क्वेश्चन इसकी विशेषताएं जैसे हमने आपको बताई कि अधिकतम लाभ का उद्देश्य, विकेंद्रीकृत व्यवस्था, बाजार नियंत्रण प्रणाली द्वारा संचालित, प्रतियोगिता की स्थिति, वस्तुओं एवं सेवाओं में विविधता भी होगी और उनकी गुणवत्ता भी होगी, ठीक है। तो नेक्स्ट है, अब जैसे कहते हैं कि कौन कौन सा देश जहाँ पर पूंजीवादी व्यवस्था है, या एग्जाम में आ जाता है कि भारत में कैसी है तो मिश्रित हो जाएगी, रूस में कैसी है तो समाजवादी हो जाएगी, ठीक है साथियों। तो कह सकते हैं कि जो अमेरिका है, Japan, France, Britain, Italy, Canada, Mexico, इन सभी देशों में कह सकते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है। तो पूंजीवादी व्यवस्था अमेरिका हो गया, Japan, France, Italy, Britain, Canada, Mexico. अब बात करेंगे हम समाजवादी अर्थव्यवस्था की, जो ये रसिया में, रूस में लागू है साथियों।
तो इसका मतलब क्या है? तो समाजवादी का मतलब ही समझ लेते हैं। ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें उत्पादन के सभी संसाधन, जितने भी संसाधन उत्पादन के, उन पर सरकारी स्वामित्व पाया जाता है। तो निजी वाली पूंजीवादी थी, सरकारी स्वामित्व हो वो समाजवादी हो गई, तो समाजवादी व्यवस्था कहलाती है। ठीक है, अब सभी नागरिकों को वस्तुओं एवं सेवाओं का समान वितरण इसमें होता है, ये भी है समाजवादी व्यवस्था में। अब है यह किसके सिद्धांत पर, विचार पर या सिद्धांत पर कार्य करती आधारित है? तो कार्ल मार्क्स ने एक पुस्तक लिखी दास कैपिटल, तो उस पर आधारित है ये समाजवादी व्यवस्था। कहाँ पर है, इसकी विशेषताएं क्या है? रूस में है। अब इसकी जो विशेषताएं वो हैं कि इसका उद्देश्य होता है लाभ प्राप्त करना। लाभ, इसका उद्देश्य लाभ प्राप्त करना नहीं बल्कि जनता का कल्याण करना होता है। तो समाजवादी सीधा समाज आ ही रहा उसमें, तो समाजवादी का मतलब क्या है? समाज का कल्याण करना, लाभ प्राप्त करना नहीं होता है। और सब कुछ सरकार के हाथों में होता है, ये भी है समाजवादी होगी सरकार के हाथों में, सीधी सी बात। तो पूर्व सोवियत संघ या रूस में ये समाजवादी अर्थव्यवस्था लागू है, क्योंकि America, America, Britain, Canada, Japan, France, Italy, Mexico, उन सब में क्या था, उसमें पूंजीवादी व्यवस्था थी। रूस में या पूर्व सोवियत संघ में समाजवादी अर्थव्यवस्था है। अब क्वेश्चन है कि विश्व में सबसे पहले पंचवर्षीय योजनाएं कब, कहाँ लागू हुई और कब लागू हुई? तो विश्व में सबसे पहले जो पंचवर्षीय योजनाएं, फाइव ईयर जो, फाइव ईयर जो प्लान जो था वो रूस में शुरू हुआ, उन्नीस सौ सत्ताईस से उन्नीस सौ बत्तीस तक चलाई गई, उन्नीस सौ बत्तीस तक, नाइनटीन ट्वेंटी सेवन से थर्टी टू तक। अब बात करेंगे मिश्रित अर्थव्यवस्था की, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, ये तो एग्जाम में पता नहीं हर एग्जाम में कितनी बार क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। मिश्रित अर्थव्यवस्था हो सकता है आपके एग्जाम में अभी भी फिर आ जाए। तो भारत में कैसी मिश्रित है? मिश्रित का मतलब है कि पूंजीवादी एवं समाजवादी दोनों अर्थव्यवस्थाओं की विशेषताएं पाई जाती हैं। ठीक है, पूंजीवादी निजी का था, समाजवादी सरकारी था। ठीक है, तो कह सकते हैं इसमें दोनों हो गई। तो ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें उत्पादन के संसाधनों पर निजी एवं सरकारी दोनों का स्वामित्व पाया जाता है उसे मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। याद रहेगा, मिश्रित का मतलब निजी और सरकारी दोनों का स्वामित्व हो, इतना याद रखना है। अब यह है कि ये किस सिद्धांत पर कार्य करती है, तो ये जॉन मैकार्ड कीन्स के विचार या सिद्धांत पर आधारित है। अब क्वेश्चन है ये इसमें क्या क्या काम होते हैं सरकार के, तो सरकार क्या करती है और निजी क्षेत्र क्या करता है? तो सरकार नीतियाँ बनाती है और जो निजी क्षेत्र होते हैं वो उसे लागू करते हैं। तो ये है मिश्रित अर्थव्यवस्था का कह सकते हैं तो अब क्वेश्चन है कि इसकी विशेषताएं क्या-क्या हैं। जो मिश्रित अर्थव्यवस्था है इसकी विशेषताओं में ये हो जाएगा कि आर्थिक नियोजन, सरकार की कह सकते हैं नियामक रूप से भूमिका होगी और व्यक्तिगत स्वतंत्रता भी होती है। ठीक है, तो ये कुछ विशेषताएं। आर्थिक नियोजन हो गया, तो आर्थिक नियोजन किसके अंतर्गत आएगा? समाजवाद मिश्रित अर्थव्यवस्था के अंतर्गत। सरकार की नियामक रूप से भूमिका, व्यक्ति की स्वतंत्रता भी होगी। और जो भारत है, भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है। क्वेश्चन कई बार आया है। अब विकास के आधार पर जो कह सकते हैं वर्गीकरण किया जाए अर्थव्यवस्था का, तो विकसित अर्थव्यवस्था जो है पहला पॉइंट है इसमें। तो विकसित का मतलब ये है कि किसे विकसित देश कहेंगे, है ना। तो इसके कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जैसे कि उन देशों को विकसित कहा जाता है जहां उत्पादन के तीनों संसाधन, कौन कौन से, प्राकृतिक, मानवीय और भौतिक, पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हों। पहला पॉइंट तो ये हो गया। फिर समझे विकसित अर्थव्यवस्था का मतलब क्या है। विकसित देश से है कि वो, वो देश जहां पर कह सकते हैं तीन उत्पादन के जो तीनों संसाधन हैं, चाहे प्राकृतिक हो, चाहे मानवीय हो, चाहे भौतिक, ठीक है, तो कह सकते हैं कि पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हों, ये हो गया। और उनका अनुकूलतम या समुचित उपयोग हो रहा हो, ठीक है, जैसे अमेरिका हुआ, कनाडा हुआ, ब्रिटेन हुआ आदि, ये विकसित देश हैं। अब राष्ट्रीय आय में इन, इनका क्या योगदान है, तो ये भी जरूरी है। तो राष्ट्रीय आय में कह सकते हैं इनका जो योगदान है वो है जो प्रथम, द्वितीय, तृतीय। ये क्वेश्चन आता है सीधा सीधा कि सेवा किस क्षेत्र का है या उद्योग किस क्षेत्र के हैं, कृषि के क्षेत्र में आता है। तो कृषि या उससे संबंधित जो भी उत्पाद हैं वो सब प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं, और द्वितीय क्षेत्र में उद्योग, कृषि से जो उत्पाद बनते हैं वो द्वितीयक में आ जाते हैं। और कह सकते हैं कि उन उत्पादों को सेवा के रूप में जब भेजा जाता है या सरकार सेवा सर्विस के रूप में, तो वो तृतीय क्षेत्र में आते हैं। अब राष्ट्रीय आय में योगदान क्या, किसका किस हिसाब से है, तो राष्ट्रीय आय में सबसे योगदान तृतीय क्षेत्र का है। किसका है? तृतीय क्षेत्र या सेवा क्षेत्र का सबसे योगदान। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे अधिक राष्ट्रीय आय में योगदान सेवा क्षेत्र का या तृतीय क्षेत्र का, ठीक है। और दूसरे नंबर द्वितीय क्षेत्र उद्योग, तृतीय प्राथमिक क्षेत्र कृषि। नेक्स्ट है कि विकासशील अर्थव्यवस्था की अभी यदि हम बात करें तो वो विकसित में था। विकासशील देश वह हैं जहां प्राकृतिक संसाधनों की कमी पाई जाती है, तो विकासशील देश हैं। जैसे हमारा प्यारा भारत हुआ, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये कैसे देश हैं? ये विकासशील देश हैं, ना कि विकसित। अब यह है कि राष्ट्रीय आय में योगदान क्या है, तो इनमें विकासशील अवस्था में राष्ट्रीय आय में कैसे, किस प्रकार योगदान होता है, तो विकासशील देशों की जो राष्ट्रीय आय में योगदान है वो उद्योग का है, द्वितीय क्षेत्र का सबसे अधिक होता है, फिर प्राथमिक क्षेत्र या कृषि का होता है, फिर तृतीय क्षेत्र या सेवा का विकासशील देशों में योगदान सबसे अधिक किसका है? द्वितीय क्षेत्र का, उद्योगों का होता है। अब अविकसित अर्थव्यवस्था की हम बात करेंगे, विकसित थी, विकासशील हो गई, अब अविकसित अर्थव्यवस्था की चर्चा करेंगे। अविकसित में जैसे वह देश हैं जहाँ प्राकृतिक, भौतिक तथा मानवीय में से कोई भी एक नगण्य है, मतलब इन तीन में से कोई एक है ही नहीं, एकदम नगण्य है, कोई भी एक नगण्य, या कह सकते तो जैसे नाइजीरिया हुआ, चाड, सूडान, कांगो, जो अफ्रीका के अधिकतम मोस्टली कंट्री जो हैं वो अविकसित देश हैं साथियों। जैसे इनमें राष्ट्रीय आय में योगदान क्या है, तो इनमें कृषि क्षेत्र का सबसे राष्ट्रीय आय में योगदान रहता है उनका, ठीक है। तो जो कृषि का सबसे राष्ट्रीय आय में योगदान सबसे अधिक रहेगा, फिर द्वितीय क्षेत्र का होगा, फिर तृतीय क्षेत्र सेवा का होगा। अब तीसरा पॉइंट ये है कि वैश्विक संबंधों के आधार पर अर्थव्यवस्था। तो जो वैश्विक संबंधों के आधार पर अर्थव्यवस्था है, इसमें पहला पॉइंट जैसे खुली अर्थव्यवस्था, ओपन इकोनॉमिक दिया गया है। तो कह सकते हैं खुली अर्थव्यवस्था का मतलब ही सीधा सीधा है कि जो देश सभी देशों के साथ आयात निर्यात करता है, ठीक है, तथा सभी देश की अर्थव्यवस्था खुली अर्थव्यवस्था होती है। याद रखना, फिर सुने, खुली अर्थव्यवस्था का मतलब क्या है कि जो देश सभी देशों के साथ आयात निर्यात करता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करता है, सभी देशों की अर्थव्यवस्था खुली अर्थव्यवस्था होती है। अब बंद अर्थव्यवस्था का मतलब क्या है? इसका मतलब है वह देश जो किसी भी विदेश से आयात निर्यात नहीं करता है, जैसे उत्तर कोरिया, तो ये तो बंद अर्थव्यवस्था का एग्जाम्पल हो गया। कौन सा? उत्तर कोरिया, किम जोंग कहते हैं वहाँ का तानाशाह है। अब जैसे 2021 में के अनुसार जैसे विश्व की शीत अर्थव्यवस्थाएं यहाँ पे दी गई हैं, ये इस डेटा के अनुसार, तो नॉमिनल जीडीपी आधार पर, ठीक है, ट्रिलियन में बताया गया है, ट्रिलियन डॉलर में, तो अमेरिका पहले नंबर पे है, बाईस दशमलव नौ तीन ट्रिलियन डॉलर जो अमेरिका की जीडीपी है साथियों, जबकि चीन दूसरे नंबर पे है, उसके बाद में जापान है, उसके बाद जर्मनी है, और कह सकते हैं इसके बाद में कह सकते हैं अब अपना प्यारा भारत है साथियों। अब यूके नहीं है, यूके पाँचवें पे नहीं है, पाँचवें नंबर पे अपना प्यारा भारत है, याद रखना है। ठीक है साथियों, इसी के साथ जैसे मैं आपको कुछ बताऊं कि हमारे टीम के द्वारा बहुत ही बेहतरीन तरीके से जो टेस्ट सीरीज लॉन्च की गई है, इस टेस्ट सीरीज में साथियों आठ तरह के विभिन्न एग्जामों को टारगेट किया गया है। आप एक बार इस टेस्ट सीरीज को परचेस करेंगे तीन सौ निन्यानवे रुपये में, तो और उसके बाद एक साल तक आपको इनमें से किसी भी एग्ज़ाम, कोई एक नहीं, इनमें से सभी एग्ज़ाम के लिए आपको ये टेस्ट सीरीज मिलेगी। उस पर आप टेस्ट देते रहें और अपनी तैयारी को धार देते रहें, आप अपनी तैयारी को आजमा सकते हैं। ठीक है साथी, ऐसा नहीं है कि किसी एक ही एग्ज़ाम के लिए इतने रुपए आपको देने पड़ेंगे, पूरा मिलेगा साथियों, आठों एग्ज़ाम की आप टेस्ट देते रहेंगे इसमें। ठीक है साथियों, और जिसके लिए आपको क्या करना होगा कि हमारे जो आप प्ले स्टोर पर जाकर वहाँ पर साथियों हमारे Gyan RBL ऐप को डाउनलोड करेंगे। यदि कोई समस्या आती है तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। ठीक है साथियों, तो जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं एक नई क्लास में।